Hello guys welcome back to another video. आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि हम ViewFlipper का यूज़ करके एक कस्टम auto image slider को किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपनी एक्टिविटी की XML फाइल को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको ViewFlipper को इनिशियलाइज कर लेना है। देन इसकी विड्थ आपको मैच पेरेंट कर देनी है एंड हाइट अपने अकॉर्डिंग सेट करनी है। तो मैं यहाँ पर 250 डीपी दे देता हूँ। देन उसके बाद आपको इसके अंदर कुछ एट्रीब्यूट्स को ऐड करना है, लाइक आपको यहाँ पर कितनी देर के बाद इमेज को चेंज करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर फ्लिपर इंटरवल के एक एट्रीब्यूट को ऐड करना है, फ्लिप इंटरवल के। एंड यहाँ पर आपको अपनी सेकंड्स को पास कर देना है। आपको यहाँ पर मिली सेकंड्स के अंदर पास करना है, लाइक जैसे अगर आप दो सेकंड बाद अपनी इमेज को चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर टू थाउजेंड पास कर देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर ऑटो स्टार्ट इक्वल ट्रू कर देना है। तो जैसे ही हमारी एक्टिविटी स्टार्ट हो तो वैसे ही स्टार्ट हो जाए। तो उसके बाद आपको यहाँ पर एनिमेशंस को भी ऐड करना है। तो इन एनिमेशन का एट्रीब्यूट को मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ एंड एंड्रॉयड के अंदर चलते हैं। यहाँ पर हम स्लाइड इन वाली जो एनिमेशन है, स्लाइड लेफ्ट वाली, उसे यहाँ से सेलेक्ट करते हैं एंड देन हम इसी तरह से आउट एनिमेशन को भी ऐड करते हैं। तो मैं यहाँ पर आउट लिखता हूँ एंड यहाँ पर आउट एनिमेशन तो सेम है इज दिस, हम यहाँ पर स्लाइड आउट राइट एनिमेशन को यूज़ करेंगे। देन मैं यहाँ से इसे क्लोज कर देता हूँ। इसके अंदर हम अभी अपनी सभी images को ऐड करेंगे। तो उससे पहले मैं इसे यहाँ पर कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ, बिकॉज हम यहाँ पर एक कंस्ट्रेंट लेआउट को यूज़ करें। तो मैं यहाँ पर इस पर क्लिक करता हूँ and horizontally in parent and then हम यहाँ पर इसे वर्टिकली इन पेरेंट कर देते हैं। तो अब मैं यहाँ पर इसके अंदर अपनी images को ऐड करूँगा। तो मैं यहाँ से इमेज व्यू को ड्रैग करता हूँ एंड यहाँ पर मैंने ऑलरेडी ड्रॉएबल्स के अंदर अपनी images को पेस्ट करके रखा है, तो मैं उन्हें ही यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। देन सेम एज दिस, जैसे हमने इमेज सेलेक्ट की वैसे ही हम अपनी दूसरी जो दो images हैं उन्हें भी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी जो तीनों images हैं वो यहाँ पर ऐड हो चुकी हैं। तो आप यहाँ पर तीन इमेज व्यू के टैग भी देख सकते हैं। तो बस इतना ही करना है जिससे हमारा कस्टम इमेज व्यू स्लाइडर जो है वो क्रिएट हो जाएगा। तो चलिए एक बार इसे रन करके चेक करते हैं कि क्या हमारा ये image slider काम कर रहा है या फिर नहीं। तो मैं यहाँ से इसे रन करता हूँ। सो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो कस्टम image slider है वो क्रिएट हो चुका है एंड यहाँ पर हमारी जो images हैं वो भी रिप्लेस हो रही हैं। सो गाइस यही थी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए good bye and take care.